सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग सूत्र ग्रंथ के तीसरे अध्याय, जिसे विभूति पाद कहते हैं, के तैतालीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूं। यह तैतालीसवां सूत्र कहता है, बहिर्अकल्पिता वृत्तिर्महाविदेह ततः प्रकाशावरण क्षयः। अर्थात शरीर से बाहर कल्पना न की हुई वृत्ति महाविदेह है, उससे प्रकाश के आवरण का नाश होता है। यह जो सूत्र है बहुत महान सूत्र है और साधना के क्षेत्र में इसका बहुत ही रहस्यमयी और बहुत ही ज्यादा इसके पीछे पड़े हुए लोगों की संख्या भी है। बहुत लोग जानना चाहते हैं कि मैं अपने शरीर से बाहर कैसे निकल जाऊं। बहुत लोग जानना चाहते हैं कि जो लोग गुजर चुके हैं उनसे संपर्क कैसे हो। ये दोनों ही चीजें यह पतंजलि जी का सूत्र हमें देता है। हालांकि इसमें बहुत विस्तृत नहीं है, बहुत ऐसा ये सूत्र है कि इसको पढ़ करके कोई कुछ समझेगा भी नहीं ज्यादा, और बहुत बड़े बड़े योगी भी कंफ्यूज हो जाते हैं इसको समझने में। तो यह सूत्र आज आपको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए। मैं अपने अनुभव से और जैसा समझा हूं वैसा आपको बता रहा हूं। यह सूत्र कहता है कि हमारा मन बाहर जब निकल जाए इस शरीर से, और वो कल्पना नहीं होना चाहिए, सच्चाई होनी चाहिए। हमारा मन भीतर होता है और हमारे वृत्तियां बाहर होती हैं। हम बाहर की चीजों को ग्रहण करते हैं, अपने मन से समझते हैं। इन इंद्रियों के द्वारा बाहर की चीजें जो ग्रहण कर ली जाती हैं उनसे संयोग ये कर लेते हैं और सूचना मन को देते हैं। मन फिर उसका विश्लेषण करके कुछ अपना स्टोर रखता है, कुछ समझता बुझता है। लेकिन क्या हो यदि मन शरीर से बाहर आ जाए?
तो वैसी स्थिति में यह महाविदेह कहलाएगा, यानी देह को छोड़ चुका है, यह विदेह हो चुका है, देह के बाहर जा सकता है। और ऐसी स्थिति में जो देह से बाहर गए हुए हैं लोग, उनसे संपर्क भी करा सकता है। और तीसरा क्या, प्रकाश का जो आवरण है, जो प्रकाश को रोक रखा है, चित्त के प्रकाश को रोक रखा है, प्रकाशित नहीं हो, होने दे रहा है, यानी ज्ञान को प्रकाशित नहीं होने दे रहा है, उसका भी यह क्षय कर देता है, उसका भी यह नाश कर देता है, यानी ज्ञान अवतरित हो जाता है। अब यहां समझना है, अब तो यह हो गया कि सूत्र ऐसा कहता है, लेकिन बाहर निकलेंगे कैसे, संपर्क करेंगे कैसे? सबसे जटिल प्रश्न तो यहां पर यह है, और यह सिर्फ वही बता सकता है जिसने साधना की हो, अन्यथा कोई नहीं बता सकता, क्योंकि इसके अर्थ से तो बस इतना ही अर्थ निकलता है। पहले आप यह देखें कि हमारा मन जो है इस शरीर से क्यों जुड़ा हुआ है। हमारा मन जो है इस शरीर के प्रति आकर्षित है, इसीलिए यह शरीर के भीतर ही रहता है और शरीर के बाहर की चीजों को ग्रहण करता रहता है, अपनी जगह पर स्थित रहता हुआ इंद्रियों के माध्यम से। यह मन सूक्ष्म है बहुत, इंद्रियों से और इस शरीर से और उस वस्तु से, इन तीनों से इसकी आसक्ति है। इस शरीर से, इस इंद्रिय से और उस वस्तु से। तो इसके प्रति जो आकर्षण है वह इसको बाहर नहीं आने देता है। इंद्रियों के प्रति जो आकर्षण है वह इसे बाहर नहीं आने देता है, और वस्तुओं को यह अपने यहां रहते हुए ही पा जाता है। यदि आप आपको अपने घर में बैठे बैठे हर चीज मिल जाए तो आप बाहर क्यों जाएंगे? आप बाहर तभी जाते हैं जब घर बैठे बैठे ना मिले और बाहर की चीज को आप चाहते हो तब, या बाहर की चीज है नहीं, आपको कुछ चाहिए नहीं, शरीर से भी कोई मतलब नहीं, घर द्वार से कोई मतलब नहीं, तब वैसी स्थिति में यह बाहर निकल सकता है पता लगाने के लिए, घूमने के लिए कि आखिर क्या क्या चल रहा है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? तो अपने शरीर के प्रति आकर्षण इसका कम होता चला जाए, अपने इंद्रियों के प्रति आकर्षण कम होता चला जाए, यानी इनके प्रति वैराग्य हो जाए। मन क्यों ग्रहण करता है? क्योंकि शरीर को ग्रो करने देना चाहता है, शरीर को बढ़ाना चाहता है। ये घर द्वार ये सब क्या है? ये हमारे शरीर ही है जिसको हम बढ़ाना चाहते हैं। तो मन जो है शरीर को बढ़ाना चाहता है, शरीर के मांस को बढ़ाना चाहता है, वस्तुओं को बढ़ाना चाहता है, आदमियों को बढ़ाना चाहता है, अपने ओहदे को बढ़ाना चाहता है, अपनी मान प्रतिष्ठा, अपनी पहचान को बढ़ाना चाहता है। क्या हो यदि उसका यह आकर्षण ना रह जाए कि इन सब चीजों में किसी को बढ़ाना ना चाहे, धन को नहीं बढ़ाना चाहे, जन को नहीं बढ़ाना चाहे, पद को नहीं बढ़ाना चाहे, मान प्रतिष्ठा को नहीं बढ़ाना चाहे, और तो और अपने शरीर को ही बढ़ाना ना चाहे, इस शरीर के प्रति भी उसका लगाव नहीं रहे, तो आकर्षण इससे घटता चला जाएगा। फिर शरीर को बचाने के लिए वह प्रयत्न नहीं करता, तो उसका आकर्षण घटने लगेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है? तो पहली चीज मैं आपको यह बता रहा हूं कि जब यह आपको भोगों को भोगने में कोई राग नहीं रह जाएगा, कोई आकर्षण नहीं रह जाएगा वस्तुओं के प्रति, शरीर के प्रति, अपने इंद्रियों के प्रति, अपने अंगों के प्रति, तब ऐसी स्थिति में आपको यदि कुछ मिल गया मिल गया, नहीं मिला नहीं मिला, आप बैठे हुए हैं और बैठे हुए हैं तो क्या होगा कि आपका शरीर क्षय होने लगेगा। हमारे शरीर में जो महत्वपूर्ण अंग हैं वह इस गैर महत्वपूर्ण अंगों को खाना शुरू कर देगा। परंतु आप शांत स्थिर बैठे हुए, आपको कोई बहुत मतलब नहीं है लेना देना। आपका आकर्षण घटता जा रहा है निरंतर, और आप अपनी श्वास लंबी करते जा रहे हैं। श्वास पर आपका नियंत्रण है। श्वास जब छोटी होती है तो आक्रामकता बढ़ती है और व्यक्ति बाहरी चीजों के प्रति आकर्षित होता जाता है। तो साधना में यही करना है। एक साधना का पहलू तो यह है कि आपका आकर्षण नहीं रह जाए। दूसरा, आप श्वास को धीमी कर दें। और तीसरा, आपको यह समझ में आना चाहिए, यह आपको जांच करनी चाहिए कि आखिर आपका यह दिल धड़क रहा है तो इसको धड़का कौन रहा है, क्यों धड़क रहा है?
शरीर में खून दौड़ रहा है तो दिल से दौड़ रहा है, दिल पंप कर रहा है तो दौड़ रहा है। दिल क्यों पंप कर रहा है? इसको कोई ऊर्जा दे रहा है, कहाँ कहीं से ऊर्जा इसको मिल रही है तभी तो पंप कर रहा है, कहीं से प्राण इसको मिल रहा है तभी तो ये पंप कर रहा है। तो आपको पता लगाना है वो ऊर्जा कहाँ से आ रही है, कैसे आ रही है, कैसी है वह ऊर्जा। फिर आपको पता लगाना है कि उस ऊर्जा का स्रोत कहाँ से है, उस ऊर्जा को कौन प्रेरित कर रहा है। तब आप क्या क्या होगा कि आप इस प्राण से आप मन में चले जाएँगे। प्राणमय शरीर से, ऊर्जामय शरीर से आप मनोमय शरीर में आपका प्रवेश हो जाएगा कि उसे कौन शक्ति दे रहा है। तो जो प्रेरणा देने वाली, इन शक्तियों को प्रेरणा देने वाली जो शक्ति है, मतलब वो सूक्ष्म शक्ति है और वह जो है मनोमय शक्ति है, जो शक्तियों का आदि स्रोत है, वहाँ से प्रेरणा दे रहा है, तो आपकी वहाँ तक पहुँच हो जाएगी। उसी तरह से ये श्वास प्रश्वास चल रही है, कैसे चल रही है, क्यों चल रही है? तो सामान्य लॉजिक तो यही कहेगा कि फेफड़ा चल रहा है इसलिए चल रही है, लेकिन फेफड़ा क्यों चल रहा है, फेफड़ा क्यों चल रहा है, आपको यह भी पूछना पड़ेगा। तो हमारे शरीर में कोई ऊर्जा है, कहीं से कोई रिएक्शन हो रहा है, कहीं ना कहीं किसी कोई उसको प्रेरणा दे रहा है, कहीं ना कहीं इंस्ट्रक्शन दे रहा है जिससे वो चल रहा है। तो ताकत और इंस्ट्रक्शन, सूचना और शक्ति, ये दोनों उसको मिल रही है जिससे कि वह चल रहा है। वह सूचना क्या है, वह शक्ति कहाँ है, वह प्रक्रिया कैसे वो बन रही है, उसे कौन दे रहा है, उसका आपको पता लगाना पड़ेगा। तो जब आप ध्यान में बैठते हैं तो फिर यही पता लगाते हैं और श्वास को आपको धीमे से धीमे करते जाना है। कितना धीमे? एक मिनट और डेढ़ मिनट के बीच में एक सांस आनी चाहिए, यानी एक मिनट में एक श्वास पर श्वास आए, या सवा मिनट या डेढ़ मिनट, इस तरह से। किसी किसी को एक मिनट, किसी किसी को सवा मिनट, किसी को थोड़ा इसी इसी के इर्द गिर्द लोगों को आभास हो जाता है इस मनोमय कोश का जो कि है स्थित। अब वह वहाँ पर वो डिटैच महसूस करेगा, आकर्षण रहा नहीं शरीर में, और आप उसे वहाँ तक पहुँच गए जहाँ तक वो है, आपकी चेतना वहाँ तक चली गई। अब क्या होगा कि वह बाहर आ सकता है, भीतर आ सकता है, आपको और अपने भीतर ले जा सकता है, विज्ञान में कोष में ले जा सकता है, बाहर भी ले जा सकता है। सूक्ष्म शरीर में आपकी पहुँच हो गई। और अब क्या होगा कि जिन लोगों ने देह त्यागा है, सूक्ष्म शरीर वाले हैं, उनसे, उनके समतुल्य आप हो गए इस शरीर के रहते हुए। तो आपका यह शरीर और आपका मनोमय शरीर, अब इस दो शरीर का आपको बोध हो रहा है। अभी तो आपको सिर्फ़ यही शरीर का बोध होता है, भौतिक शरीर का, मनोमय शरीर का बोध नहीं होता है। तो मनोमय शरीर का अब आपको बोध हो गया, अब आप उससे बाहर निकलते हैं और फिर जो लोग बाहर निकले हुए हैं उनके साथ आपका संवाद संभव है, मिलना जुलना संभव है, हाल चाल संभव है, तो वह बात भी घट जाएगी, आपका शरीर से बाहर निकलना भी हो जाएगा और यह कोई कल्पना नहीं होगी। इसीलिए यहाँ पतंजलि जी ने कहा है कि यह कल्पिता नहीं है, अकल्पिता है। तो अकल्पित होगा और ऐसी वृत्ति जो है, जो आपको बाहर ले जाती है, वो महाविदेह कहलाती है। और ऐसा होने से, यहाँ तक आपकी पहुँच होने से क्या होगा कि प्रकाश का आवरण छीन हो जाएगा। जो आवरण है, जो पर्दा है, जिसने रोक रखा है ज्ञान को आने के लिए, वह हट जाएगा और ज्ञान प्रकट होने लगेगा। वहाँ से ज्ञान, और जैसे जैसे पर्दा क्षय होगा, पर्दे भी कई तरह के हैं, तो सूक्ष्म पर्दे जैसे जैसे हटेंगे उस उस हिसाब से आप में ज्ञान अवतरित होने लगेगा, आपको इस अस्तित्व का बोध होने लगेगा। ज्ञान का मतलब यह नहीं है कि आपको कोई लिख लिख करके देता रहेगा कि इसका यह ज्ञान है, इसका यह ज्ञान है, ऐसा नहीं है। आपको स्वतः मालूम पड़ने लगेगा कि इसका रहस्य यह है, इसका रहस्य यह है, ये यूँ, ये यूँ हो रहा है, ये ऐसे होता है, ये इस कारण होता है, आपको इसका पता चलना लगेगा। यही ज्ञान है। उसके इफेक्ट, उसके कॉज आपको मालूम पड़ेंगे और उसकी जो फीलिंग्स है वह मालूम पड़ेगी, उसकी जो प्रेरणा है और उसकी जो प्रेरणा वह मालूम पड़ेगी। इस तरह से क्रमशः आप मनोमय शरीर से आप आगे बढ़ करके विज्ञान में कोष में चले जाएँगे, विज्ञान में कोष से आनंदमय कोष में चले जाएँगे। तो यह महाविदेह धारणा कहलाता है। तो महाविदेह धारणा की यह साधना है।
ये बहुत उच्च स्तर की साधना है और मैंने आपको तरीका बता दिया है। आप चाहें तो इसे आजमा सकते हैं। लेकिन अगर कोई मोटा आदमी सोचे कि मैं कर लूं तो क्या कर लेगा, नहीं कर सकता। उसके लिए तो आपको भोजन के प्रति लगाव नहीं होना चाहिए। आपका शरीर सूखता चला जाएगा, घटता चला जाएगा। क्योंकि जब भी आप खाना खाते हैं तो क्या होता है कि हमारा प्राण शरीर जो है उसको पकड़ लेता है। खाना खाने का मतलब है कि यू वांट टू ग्रो, आप बढ़ना चाहते हैं, आप बड़ा होना चाहते हैं, इकट्ठा करना चाहते हैं, जीना चाहते हैं, मरना नहीं चाहते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि प्राण जो है उसको पकड़ लेता है, प्राण के लिए वह मुख्य हो जाता है, तो वो बाहर आ जाता है और वो ग्रहण करता है, वो अपने शरीर को बढ़ाता है फिर। लेकिन जब आप भोजन नहीं लेते हैं तो क्या है कि प्राण शरीर जो है इसी शरीर को खाने लगेगा फिर। इसका मतलब हो गया कि अब जो है इस शरीर से उसका लगाव फिर घटना शुरू होगा, क्योंकि इसी को खा रहा है जिसे उसे बढ़ाना था। तो अब जो है लोभ से वो हट करके, मोह से हट करके विरक्त होने लगेगा, मृत्यु की ओर अग्रसर होगा। और मृत्यु की ओर जैसे जैसे अग्रसर आप होते हैं वैसे वैसे आपकी इंद्रियां शिथिल होती हैं, कमजोर होती हैं। आपकी दृष्टि, आपके सुनने की शक्ति, आपके सूंघने की शक्ति, आपके चखने की शक्ति, आपके स्पर्श की शक्ति, आपकी भूख की शक्ति, आपकी काम वासना की शक्ति, सभी शक्तियां कमजोर पड़ती हैं, शिथिल होती हैं। आपकी विचार की शक्ति, भावना की शक्ति सब कमजोर पड़ेंगे, शिथिल पड़ेंगे। लेकिन प्राण फिर भी रहेगा। प्राण उस वक्त फाइट करेगा, वो रोल बैक भी कर रहा है, वो रोल बैक कर रहा है प्राण मन में, लेकिन वो बाहर भी आना चाहेगा अगर उसे मौका मिल गया तो। लेकिन अगर मौका नहीं मिला तो वो रोल बैक करेगा। और उस वक्त जब आप संकल्पित होकर के और इन सभी घटनाओं का बारीकी से साक्षी भाव से निरीक्षण कर रहे हैं और श्वास आपकी बहुत आहिस्ता आहिस्ता चल रही है, श्वास पर आपका नियंत्रण बरकरार है, और फिर इस श्वास के पीछे कौन कौन सी व्यू रचना है, इसके पीछे कारण कौन है, उसको कौन चला रहा है, फेफड़े को कौन चला रहा है, दिमाग को कौन चला रहा है, जब ये सब आपको पता चलने लगेगा, जब आप उस पर एकदम अपने को फोकस करेंगे तो फिर आपका प्राण जो है वो मन की ओर बहुत तीव्र गति से लौटेगा और वहां पर आपको मनोमय शरीर का बोध होगा।
तो यह प्रक्रिया है। तो इसके लिए आपको लंबा अभ्यास करना पड़ेगा और इन तमाम चीज़ों से जो आपको मोह अपना मोड़ लेना पड़ेगा। इतना सरल भी नहीं है यह, लेकिन इसकी प्रक्रिया यही है। और ऐसा करके आप इसे बाहर देख सकते हैं। महाविदेह की स्थिति आपकी हो सकती है। आप अपने शरीर से बाहर निकल सकते हैं। और मात्र कल्पना करके कोई सोचता है कि हाँ मैं कल्पना कर रहा हूँ, मैं बाहर निकल गया हूँ, ये सब सब बेकार फर्जी बातें हैं। इसीलिए पतंजलि जी ने यहाँ कहा है कि बहिर् अकल्पिता, वो कल्पना नहीं होनी चाहिए। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, साधना में कल्पना करा रहे हैं लोगों को कि आप कल्पना कीजिए कि शरीर से बाहर आप निकल गए, बाहर उड़ रहे हैं, इस तरह से शरीर से बाहर निकलोगे, ये तो आपके विचार निकले, आपकी कल्पना निकली। यहाँ अकल्पिता है, कल्पना नहीं होनी चाहिए, यथार्थ में आपको निकलना है। और यथार्थ में निकलने के लिए आपको मनोमय शरीर में प्रवेश करना पड़ेगा, आपको अपने इस भौतिक शरीर को सुखा देना पड़ेगा। इतना सहज नहीं है। भौतिक शरीर के प्रति आकर्षण नहीं रहना चाहिए, इंद्रियों के प्रति आकर्षण नहीं रहना चाहिए, न विषयों के प्रति आकर्षण होना चाहिए। तब ऐसी स्थिति में वह होगा कि आप मनोमय शरीर में प्रवेश करेंगे, वह यथार्थ होगा। और फिर जो आवरण है, जो इस चीज का परिणाम ये विशेष रूप से कह रहे हैं पतंजलि जी, ज्ञान के अर्थ में कह रहे हैं कि वे सब जो है अज्ञान के पर्दे हटते चले जाएँगे। अज्ञान के पर्दे का मतलब आपको पता ही नहीं है कि ये सब घटनाएँ क्यों घट रही है, यही तो अज्ञान है। ये सब सब हटते चले जाएँगे और ज्ञान अवतरित हो जाएगा, प्रकाश आ जाएगा। तो इसमें इतना ही। ओम हरि।